This news is co sponsored by Aaradhya jewellers. अब सोना खरीदे आसान किश्तों में 100% प्योर ज्वेलरी। हमारा पता शारदा चौक, गणेश नगर, नंदनवन, Nagpur.
कलमना मंडी में आज आम आदमी पार्टी ने छोटे ट्रांसपोर्टरों के लिए आंदोलन किया। आंदोलकों का कहना है कि Nagpur परिवहन विभाग छोटे ट्रांसपोर्टरों को टारगेट कर रहे हैं। बड़े ट्रांसपोर्ट को कुछ दिनों पहले सरकार ने नियमों में छूट दी, मगर छोटे ट्रांसपोर्ट के लिए उन्होंने कुछ नहीं सोचा, जिस कारण छोटे गाड़ियों में अगर चालक 100 से 200 किलो की ज़्यादा लेकर जाते हैं तो परिवहन विभाग के कर्मचारी गेट के बाहर खड़े रहकर छोटे गाड़ियों को पकड़ लेते हैं और 60 से सत्तर हज़ार तक का जुर्माना लगा देते हैं, जिस कारण अब यह छोटे ट्रांसपोर्ट परेशानी में आ गए हैं।
वर्दी में डकैती बंद करो, बंद करो, बंद करो, वर्दी में डकैती बंद करो, बंद करो, बंद करो। अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। हम हमारा हक मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते। हम हमारा हक मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते। हम हमारा हक मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते। ट्रांसपोर्टर एकता जिंदाबाद।
कलमना मंडी में छोटे ट्रांसपोर्टों को लेकर आज आम आदमी पार्टी आंदोलन में उतरी है, उनका क्या कहना है हम जानेंगे। आज आम आदमी पार्टी जो है छोटे ट्रांसपोर्ट ले लेकर आंदोलन कर रही है, उसके पीछे का क्या रीज़न है?
रीज़न ऐसा है कि सुबह के दौरान साढ़े ग्यारह बारह बजे के करीब करीब यहाँ से जो गाड़ियाँ निकलती है, साढ़े सात सौ किलो का इनको पासिंग दिया हुआ है। मिनी ट्रांसपोर्ट जो चलाते हैं, टाटा एस है, छोटी जो गाड़ियाँ होती है, कभी अगर ये गाड़ी ओवरलोड हो जाए तो आरटीओ हमेशा ही या पुलिस वालों जितने भी साथी है ये हमेशा ही गेट के बाहर ही खड़े रहते हैं। जैसी गाड़ी बाहर निकली है तुरंत ये चालान करते और चालान करने के बाद में क्या वो चालान की रकम कोई ना कोई वाजबी होना चाहिए, ऐसी नहीं होना चाहिए जिसको आदमी देखते बराबर आत्महत्या करने की सोचे। आज देखिए कि ये जो छोटा व्यापारी है, छोटा ट्रांसपोर्ट ये चला रहे हैं भैया, इनको सरकार, इनको आरटीओ ने लगभग सत्तर हजार रुपए का चालान दे दिया है। ये सत्तर हजार रुपए कमाने के लिए ये आदमी को दो साल लग जाएंगे, तब जाके सत्तर हजार रुपए ये कमा पाएगा। आज आठ रुपए एक कट्टे के हिसाब से, ऐसे तीस कट्टे इस गाड़ी में बैठते हैं, आठ रुपए कट्टे के हिसाब से दो सौ से ढाई सौ रुपए इनकी एक ट्रिप की रकम ब-, बैठती है। ऐसी चार ट्रिप या तीन ट्रिप भी अगर दिन भर मारते हैं और साथ ही साथ में डीजल का खर्चा निकालकर आदमी ये दो सौ रुपए भी रोज का घर पे नहीं ले जा पाता है। इस परिस्थिति में अगर इन लोगों को सत्तर अस्सी हजार रुपए का, एक लाख रुपए का चालान अगर आरटीओ काट रहा है, आरटीओ दे रहा है, तो क्या ये लोग अपनी जीवनी चला सकते हैं? क्या इन, क्या ये लोग अपने बच्चे पाल पाएंगे? साथ ही साथ में इनके साथ में ड्राइवर होता है, ड्राइवर के साथ में एक हेल्पर होता है और हमाल होता है, इनकी भी पगार इन्हीं को देनी पड़ती है। तो क्या ये अपना काम ठीक तरीके से चला पाते, चला पाएंगे? ये एक सबसे बड़ा सवाल है। क्या सरकार इनको भूखे मरने की नौबत पे नहीं लेकर आ रही? क्या सरकार इनको आत्महत्या करने के लिए मजबूर नहीं कर रही है? सरकार ने यह जो नियम बनाया है कि आप साढ़े सात सौ किलो ही अपनी एक गाड़ी में एक बार में लेकर जा सकते हो, सरकार ने कई बिल अभी वापस लिए, जैसे कृषि अधिग्रहण भी सरकार ने बिल वापस लिया, उसी तरीके से सरकार ने जो बड़े ट्रांसपोर्टर्स थे उनको 9 टन का उन्होंने परमिट दिया था, वो 9 टन को उन्होंने शिफ्ट किया 12 टन पे। जब उनका 12 टन हो सकता है तो इन लोगों का 750 किलो से उठाकर 3 टन के ऊपर, 3 टन तक के क्यों नहीं ले जाया जा सकता? आम आदमी पार्टी की प्रत्यक्ष रूप से हमारी एक मांग है कि 3 टन तक के इनको पासिंग दी जाए, इनको बाहरी वो माल ले, ले जा पाए, क्योंकि अगर वो नहीं ले जा पाते हैं तो इनको कहीं ना कहीं भूखों मरने की नौबत आएंगी। <coughs> शहर के लिए ये लोग जरूरी किए, ये हमको समझना पड़ेगा। शहर में अनाज सप्लाई से लेकर सब्जी भाजी फ्रूट सप्लाई से लेकर सारा जो काम है ये कलमना मार्केट के अंदर में ये जो मंडी है, इन मंडी के ये जो ट्रांसपोर्टर्स है इनके ऊपर में जिम्मेदारी है। अगर ये लोग हताश होकर घर बैठ जाएंगे या 3 दिन भी अगर ये लोग आंदोलन करते हैं तो शहर के अंदर में भाजी पाले से लेकर अनाज से लेकर हर चीज, हर चीज महंगी हो जाएंगी और भूखमरी की नौबत शहर के अंदर में आ जाएंगी। इसलिए मेरी सरकार से हाथ जोड़ के विनती है, जो हमारी maharashtra के अंदर में सरकार चल रही है और साथ ही साथ में जो आरटीओ जिनके अंतर्गत आता है, आरटीओ जो लूट मचा के रखा है और आरटीओ जिनके अंतर्गत आता है, ऐसे हमारे Nagpur के माननीय सांसद नितिन जी गडकरी जी से विनती है हाथ जोड़कर कि है सांसद महोदय, इन लोगों की पीड़ा को तक सम-, समझो, इनकी तकलीफ को समझो और इनकी तकलीफ को समझते हुए जो गलत कानून आपसे बन गया है मेहरबानी करके उसको बदलाव करो और उसको कम से कम 3 टन तक के लेकर जाओ, जिससे इनका घर पाल ये पाल सके।
हमारे साथ कुछ छोटे ट्रांसपोर्टर भी है जिनसे हम बात करेंगे।
नहीं नहीं एक
मुझे बताइए कि ये जो तकलीफ है, क्या आपको परेशानियां हो रही है? नौ सौ रुपये के ट्रिप में अगर सत्तर हज़ार का अगर चालान आ रहा है, कैसे आप बेयर कर रहे हो?
मेरा नाम तो पहली बात रमेश गाड़बांधे है। मैं यहाँ चालीस साल से मैं यही काम कर रहा हूँ और बैलगाड़ी से, बैलगाड़ी के ज़माने से हम चलते आ रहे हैं और व्यापारी भाई के साथ जुड़े हुए हैं। हमारा परिवार, हमारे बाल बच्चे जो भी है, ये इन्हीं के भरोसे पलते हैं। आज ये समझ लो कि छोटी गाड़ी है, हम छोटे गाड़ी से माल डुआ रहे हैं तो समझ लो 20 से 25 किलो, 15 किलो, 20 किलोमीटर के दायरे पे जाते हैं। 50 किलोमीटर जाने की तो बहुत कम समेतता रहती है हमारी, क्योंकि छोटी गाड़ी है और उसके कारण 3 टन भरते हैं तो हमारे को 800 से 900 रुपये भाड़ा मिलता है और भाड़े में उसमें जाता है डीजल, डीजल में जाता है हमाली, हमाली के बाद में बचता क्या है हमारे को 300 से 400 रुपये। आज हमारे पीछे क्या है, चालीस हज़ार पच्चीस हज़ार का जो फाइन लगा रहे हैं तुम, तो हम पच्चीस हज़ार चालीस हज़ार कहाँ से लाएंगे? और चालीस हज़ार का फाइन करने के बाद आधे घंटे में पैसे लाओ बोलते और बात नहीं करने देते हमारे को अच्छे तरीके से, क्या साहब क्या हो गया, क्यों हो गया, बताते नहीं। बताने के बाद में बोलते गाड़ी लगा दी, गाड़ी लगाने के बाद बोलते बारह सौ रुपये तुम्हारा चार्ज लगेगा। तो हमने क्या करना चाहिए और बाल बच्चे हम कैसे पालेंगे और कहाँ से पैसा लाएंगे? तो, तो सब गरीब आदमी है, छोटे मोटे गाड़ी की हाँ इंस्टॉलमेंट पे गाड़ी है, हमारे को इंस्टॉलमेंट भरना है, परिवार पालना है, और गाड़ी का मेंटेनेंस है, इंश्योरेंस है साल का अठारह हज़ार बीस हज़ार इंश्योरेंस, ये सब बातें करके हम कभी ब्याज से लेते हैं, कभी कर्जा लेते हैं, कभी किसी से लेते हैं। ये परिवार हमारा चल रहा है और ये परिवार के अंदर तुम हमारे को अड़चन ला रहे हैं, तो हमने क्या करना चाहिए? जैसे काश्तकार लोग आत्महत्या कर रहे, उस टाइप हमारे को गाड़ी वालों को तुम आत्महत्या करने पे मजबूर कर रहे हैं और ये मजबूरी का कारण हम आत्महत्या करने पे मजबूर हो जाएंगे। आप उसके जिम्मेदार रहोगे। हमारा यही कहना है आपसे, आपकी यही विनती।
सुवर्ण अलंकारों से परिपूर्ण, सुंदर और आकर्षक डिजाइन से सजे श्री कृष्ण ज्वेलर्स में मिलेगा लेटेस्ट ज्वेलरी कलेक्शन का भंडार, जो आपको एहसास कराएगी खूबसूरती का, एक अनमोल रिश्ता भरोसे का। A latest jewellery collection by Shri Krishna jewellers. हर नारी चाहे एक सुंदर गहना, सुंदर लुभावने मनमोहक गहनों के मिलने का एकमात्र स्थान Shri Krishna jewellers. Our address coffee house building, Gokulpeth, Nagpur. Contact us nine nine two three four four six zero six two और nine three seven three one zero eight four one four.